सब्सक्राइब दे चैनल, प्रेस दे बेल आइकोन तो गेट नोटिफिकेशन उन टाइम Hello guys, welcome to wisdom classes, आज हम पढ़ेंगे 8K Honeydew से chapter, the best Christmas present in the world, present किसे अच्छा नहीं लगता, आपको भी लगता होगा, आपके बड़े पे, हौली पे, दिवाली पे, कई बार आपको कोई न कोई present मिला होगा, मजा आता होगा, तो ये सबसे best Christmas का present है, क्या है, चैप्टर पढ़के पता ल example 6th of August 1945 को Hiroshima दे है क्योंकि इस दिन अमरीका ने जापान के हिरोशिमा के ओपर एटम बम फैका था ओके लेट स्टार्ट दे चैप्टर इस पोड़ेट इन जंक शॉप इन बिड़ पॉट रॉल टॉप डैस्क राइटर है जो वो कहता है मैंने देखा एक कबाड़ी की दुकान जंक शॉप के ओपर बिड़ पॉट में एक रॉल टॉप डेस्क को देखा दे मैंन सेड इट वाज अर्ली 19th सेंचुरी एंड आउक और वो जो बेचने वाला था उसने का अर्ली 19th सेंचुरी की है और आउक से बनी है यानि कि बहुत अच्छी लगड़ी है आई हैड वांट इट वन वो कहता है मुझे एक चाहिए भी दी बट पीसेज वन लेग क्लमजली मैंडेड स्कॉस मार्क्स अल डाउन वन साइट अब बहुत बुरी कंडिशन में तो थी जले हुए के निशान है वह जो उपर है उसमें उकड़ी हुई है कहीं कहीं से यह उसकी टूटी हुई थी और उसको भी बड़े खराब दरीके से सुधा रखा दा इट वस गोईंग फॉर वेरी लिटल मनी लेकिन बहुत सस्ती थी आय तोट आय कोड रिस्टोर इट मैंने सोचा इसको में ठीक कर सकता हूं रिपेर कर सकता हूं यह बैट रहेगा इगा इट वोड भी एम रिस्क ए चैलेंच बट आय है तो हैव यह रिस्क था चै रोर्क रूम एट दे बैक ओ और गैरेज्ट मेरी गैरेज के बैक मेरा वर्क रूम था वहां पर लाके मैंने उसको रख दिया और क्रिस्मस की जो संद्धा है उसके ओपर मैंने उसके वीपर काम करना शुरू किया इपार रिमूड रोल टॉप कंप्लिटली एंड पूल्ड उसका जो रॉल टॉप है उसको उतार के एक साइड में रख दिया और जो ड्रोवर से उनको निकाल दिया दो वनियर हैट लिफ्टिट अल्मोस्ट एवरिवेर जो उसके ओपर जो सजावटी लेयर हो दी है यानि की सनमाई का बोलते हैं जिसे हम वो बिलकुल बहुत खराब हो चुकी थी अब पानी और आग ने उस डैसको खराब करने में कोई कमी तो छोडी नहीं थी दे लास्ट ड्रोवर वास्ट लेकिन जो लास्ट की जो ड्रोवर है वो बिलकुल ही स्टक थी उसमें फसी होई दी कुल नहीं रही दी I tried all I could to ease it out gently मैंने उसे आराम से निकालने की कोशिश की In the end I used brute force लेकिन फिर मैंने कोशिश की थोड़ा जबरदस्ती करने की I stuck it sharply with the side of my fist and the tower flew open to reveal a shallow space underneath a secret tower लेकिन जब नहीं खुल रही थी जबरदस्ती करने के वे तो मैंने उसके उपर घूसा जमाया और जैसे ही गुशा लगा तो एक साइड से थोड़ी छी दिखाई देने लगी तो मुझे उसमें अंदर जगे दिखाई दी नीचे की दरफ जहां पर शायद एक secret drawer थी देर वाहा पे कुझन कुछ साइड आयर रिजें और तो काउट आट डाला और एक छोटा सा तीन का ब्लेक बोक्स है जो वुमने निकाला cello taped to the top of it was a piece of line note paper and written on it in shaky handwriting cello tape से कागज सिपका रखा था और उस पे शायद कापते हुए हाथों से कुछ लिखा गया था क्या Jim's last letter Jim का last letter है received January 25th 1915 1915 की 25 जनवरी को मिला to be worried with me when the time comes जब मैं मर जाओं तो इस letter को मेरे साथ दफन कर दिया जाए I knew as I did it that it was wrong of me to open the box मुझे पता है के box पोलना गलत है but curiosity got the better of my scuples it usually does लेकिन जो curiosity है जो जिग्यासा है वो रुकती नहीं है यानि की खोल के देख लिया inside the box there was an envelope the address rat उसके अंदर क्या था एक envelope था एक लिफाफा था जिसके बाहर letter लिखा हुआ के उपर जो एड्रस है वो था मिस्स जिम मेख फोर्शन साथ चू कॉपर विसस ब्रेट पॉर्ट दोसेट यह उसका address लिखा है बाहर I took out the letter and unfolded it मैंने लेटर को बाहर निकाल और unfolded या निकी कोला it was written in pencil and dated at the top December 26th 1914 उसके उपर जो डेट डाली हुई थी लेटर के उपर वो थी चब्यूस दिसम्बर कुनिस्वेश चोदा पैंसल के साथ वो लिखा गया था it was the part number one the best Christmas present in the world thanks for watching the video kindly subscribe to my channel and don't forget to press bell icon